नमस्का और दोस्तों स्वागत है आपका आर्सी टेलर शेलन में दोस्तों मैं आज आपको युगी मशिन का सटल कैसे बांते इस वीडियो को जरीए कर दुख समझाने की कोशिश करूँगा अगर मेरे चैनल पर पहली वारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लें बेल आराम से कोलना है चलिए दोस्तों बूड भी खुल गया है अब इस धकन को अटा देंगे अब पेचकस की मदद से पटरी को अटा देंगे पटरी भढ़ गई है इसमें कितना कच्रा भरा हुआ है इसको पहले साफ करेंगे उसके बार सटल में बांद को दिखाऊंगा आपक आप दोच्छे को जिसे आप चिम्टी या टूटी हुई सुई किसी बूस की मदद से आप साफ कर सकते हैं कहा तो पहले से साफ कर लेंगे में सुई की मदद से सभग हरूंगा मेरे देखिए इसकी बज़ां मेरा कभी-कभी जाम हो जाता है तो दोस्तों लिधे साफ हो गया कच्रा है क Stickle देखाता हूँ आपको अंदेखे दोस्तो हूं इसी नीचे कर रहा हूं तो इसमें टक्र आ रही हाए कि आ अपता पेंड जो है टो यहां परना आपको ऐलकल का लूट यूज़ करना है जितने पेच लगे हो आपको हलका हलका ही लूज करना है सभी पेचों को तो दोस्तों पेचों को बिल्कुल नहीं खोलना है हलका हलका ही लूज करना है बस हमारा सटल जो है गूमने लगे ताकि हम सटल को सेट कर सके इसलिए हलका हील का ही पेचो को खोलना है सभी पेच खोलना है तब यहारे सटलर आसानी सो घुमेगा चलिए दोस्तो हमारे सारे पेच जो है लूज हो गए है अब सटल को जह देखिए स्वी की नोग को हलका हलका नीचे ले जाएंगे जब पूरी स्वी नीचे चलिए जाए उसके बद हलकी स्वी ऊपर उठाएंगे बस डहीं पर रोकना है आपको उसके बाद जो है शटल की नोग स्वी से मिला देंगे पूर की होल होता जिसमें धागा डालते है हो नीचे रहेगा और शटल की नोग जो है बिल्कुल उपर रह आपको पेशो को टाइड कर देना है कि बस सुई का खोल जो इसमें ढागा जालते बस हलका सा नीचे रहेगा नोक से और बिल्कुल सुई के बराबर में रहेगी आपको पेशो को कस देना है शेटल हमारा हो जाएगा शेटल इसके पटरी भी बांदेंगे सндयुक्क तो लीजिए दोस्तों मैं आपको चलाकर देखांगा जहीं चल लए या नहीं चल लई है कि है जो क्यों मोटे कंद शबर के दिखाया आपको कितना भी मोटा कपड़ा हो मसीद टाफ नहीं देगी बिलकुत शही चलेगी है कि है तो सो मसीन को चेक करते हैं अगर आपको कोई भी सवाल हो तो आप कमेंड वाक्स में पूख सकते हैं मैं उसका जब आप जरूर दूँगा आपको यह दोस्तों देखिए बिल्कुल सही चल लए हमारी मसीन वीडियो अच्छा लग हो तो लाइक कर देना शेर कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि मैं आगे भी और भी आपको वीडियो दिखाऊंगा इस टापर के बारे में शेटल में धागा फच जाए उसको कैसे निकाले सब्सक्राइब बताऊंगा तो प्लीज चैनल